नमस्कार, मैं रचना शर्मा Chardikla Time TV देख रहे सभी दर्शकों का स्वागत करती हूं। आप देख रहे हैं उत्तर प्रदेश के खास समाचार। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कहा है कि हर किसी को अपनी उपासना पद्धति को मानने की आजादी है, मगर माइक की आवाज परिसर से बाहर नहीं आनी चाहिए और बगैर अनुमति किसी धार्मिक यात्रा को नहीं निकाला जाना चाहिए। योगी ने गुरुवार को यहां उच्च स्तरीय टीम 9 की बैठक में कहा कि अपनी धार्मिक विचारधारा के हर किसी को अपने उपासना पद्धति को मानने की स्वतंत्रता है। पूर्व से अनुमति से जहां माइक लगे हैं वहां माइक का प्रयोग किया जा सकता है, लेकिन यह सुनिश्चित हो कि माइक की आवाज उस परिसर से बाहर ना जाए, अन्य लोगों को कोई असुविधा नहीं होनी चाहिए। नए स्थलों पर नए माइक लगाने की अनुमति ना दें। उन्होंने कहा कि कोई शोभा यात्रा अथवा धार्मिक जुलूस बिना विधिवत अनुमति के ना निकाला जाए। अनुमति देने से पूर्व आयोजक से शांति सौहार्द कायम रखने के संबंध में शपथ पत्र लिया जाए और किसी प्रकार के अस्त्र शस्त्र का प्रदर्शन न किया जाए और माहौल खराब हुआ तो हर स्तर पर जवाबदेही तय की जाएगी। केसरगंज थाना क्षेत्र के ग्राम पंचायत अलियापुर निवासी सलमा ने अपने पति की हत्या की आशंका जताते हुए पुलिस अधीक्षक से न्याय की गुहार लगाई है। महिला ने बताया कि उसके पति मोहम्मद आसिफ किसी के बुलाने पर जल्दी से घर की अलमारी में रखा 87,000 रुपए लेकर दो लोगों के साथ मोटरसाइकिल पर कहीं चले गए और एक घंटा बीत जाने के बाद गांव के राम सिंह व इरफान ने उनके देवर खुर्शीद व चाचा को बताया कि प्रार्थनी के पति प्राइमरी स्कूल के पास रोड पर गिरे पड़े हैं। सभी लोग दौड़कर प्राइमरी स्कूल के पास पहुंचे तो देखा कि प्रार्थनी का पति बेसुध हालत में पड़ा है। तत्काल प्रार्थनी के देवर और उसके चाचा ने सरकारी एम्बुलेंस में ले जाकर सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र केसरगंज ले गए और जहां डॉक्टरों ने उन्हें मृत घोषित कर दिया। महिला का आरोप है कि विपक्षी गणों ने रुपए छीनने के बाद प्रार्थनी के पति की हत्या कर दी है। घटना की सूचना प्रार्थनी के ससुर ने थानाध्यक्ष केसरगंज को दी। पुलिस विपक्ष गणों को लेकर आई और शाम को छोड़ दिया। अब पीड़ित और उसके परिवार वालों को वे जान से मारने की धमकी दे रहे हैं।
क्या समस्या है जो आज एसपी ऑफिस आप आए हुए हैं?
पति की हत्या की गई है, इसलिए मैं ऑफिस पे आए हैं।
थाने में आपका क्या सुना है,
थाने में नहीं सुनवाई हुई थी, इसलिए मैं ऑफिस के यहाँ आए हैं। थाने यहाँ एसपी के ऑफिस में आए
क्या आश्वासन मिला है पुलिस एसपी महोदय द्वारा?
कि कार्रवाई करेंगे।
सिद्धार्थनगर जिले में अवैध तरीके से संचालित नर्सिंग होम के खिलाफ प्रशासन ने व्यापक अभियान छेड़ रखा है और इसी अभियान के तहत शोहरतगढ़ में उप जिलाधिकारी उत्कर्ष श्रीवास्तव की अगुवाई में छापेमारी की गई और इस छापेमारी में 3 अस्पतालों को अवैध मानते हुए सीज कर दिया गया और उनके खिलाफ आगे कार्रवाई के लिए बात कही जा रही है। और इस बारे में सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र के प्रभारी पीके वर्मा ने बताया कि यह सारी कार्रवाई एसडीएम की अगुवाई में बनाई गई टीम के द्वारा की गई है और आगे भी इस तरह की कार्रवाई जारी रहेगी। प्रशासन की इस कार्रवाई से जिले के स्वास्थ्य माफियाओं में हड़कंप मचा हुआ है। अवैध रूप से संचालित अस्पतालों के मालिक में डर का माहौल है।
हाँ डॉक्टर साहब, अभी आपके द्वारा क्षेत्रों में अस्पतालों को सीज किया गया है, क्या क्या कमी पाया गया अस्पतालों में?
एक हॉस्पिटल है फातिमा करके खुनवा में, उप जिलाधिकारी महोदय साथ में क्षेत्राधिकारी महोदय सारे लोग थे।
हम्म। हाँ।
हम लोगों ने उस हॉस्पिटल को जब हॉस्पिटल को देखा, उसमें एक्सरे कक्ष में कोई लैब एक्सरे टेक्नीशियन नहीं पाया गया, साथ में कोई भी दस्तावेज संबंधित नहीं थे।
हाँ। हाँ। अच्छा।
इसके अलावा मैंने एक हॉस्पिटल रमुआपुर तिवारी में ममता हॉस्पिटल है, वहाँ पे भी कोई दस्तावेज वर्तमान समय में उपलब्ध नहीं मिला, उसको हमने सीज किया है।
हाँ। हाँ। हाँ।
साथ में सूरतगढ़ में एक हॉस्पिटल है जनहित करके, वहाँ भी रजिस्ट्रेशन नहीं था और वर्तमान समय में कोई भी डॉक्टर उपलब्ध नहीं मिला, उसको हमने सीज किया है।
हाँ। हम्म। हाँ। अच्छा। अच्छा, आगे की कार्रवाई क्या होगी?
इनको 3 दिवस का समय दिया गया है।
हाँ।
3 दिन के अंदर अगर ये अपने दस्तावेज समस्त रिकॉर्ड के साथ ये उप जिलाधिकारी महोदय के समक्ष प्रस्तुत करें।
जौनपुर जलालपुर पुलिस व स्वाट और सर्विलांस की संयुक्त टीम ने 11 अंतर्राज्यीय अभियुक्तों को गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस ने इनके कब्जे से 34 अवैध तरीके से काटने के लिए रखे गए चार पहिया वाहन, 38 अवैध चार पहिया वाहनों के इंजन व लगभग 150 चार पहिया वाहनों के कल पुर्जे जिनकी कीमत लगभग 9 करोड़ रुपए है, बरामद किए गए हैं। पुलिस ने मामला पंजीकृत कर लिया है। अभियुक्तों को गिरफ्तार कर अग्रिम विधिक कार्रवाई की जा रही है। पूरे प्रकरण की जांच अपर पुलिस अधीक्षक नगर को सौंप दी गई है।
तो जौनपुर में पिछले कुछ समय से सूचना आ रही थी कि जलालपुर के पास कुछ एरिया और तिलेश्वर महादेव के आसपास कुछ लोग हैं जो अवैध वाहनों को, जो कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर महाराष्ट्र के, दिल्ली के, बनारस के यहाँ ले आते थे और अवैध रूप से उनको कटान करते थे। ये भी सूचना आई थी कि कुछ अन्य इलीगल वाहन भी थे जो इनके द्वारा खरीद कर उसका कटान किया जाता था, जिसकी कोई अनुमति नहीं थी कई स्थानों से। और ये पूरा जो गोरखधंधा चल रहा था, इस पर स्वाट और सर्विलांस की टीम द्वारा रेड की गई है और उस रेड में 34 वाहन बरामद किए गए हैं जो कि कई स्टेट के अलग अलग हैं। साथ ही 38 वाहनों के इंजन बरामद किए गए हैं, जिनका मिलान किया जा रहा है कि वाहन कहाँ के हैं, उसके स्वामी कौन थे, यहाँ तक कैसे पहुँचे। और 100 से अधिक वाहनों के कलपुर्जे बरामद किए गए हैं। इस पूरे अभियान में कुल 11 अभियुक्त गिरफ्तार किए गए हैं और इनके पास से ना तो कोई रिकॉर्ड इनके पास मेंटेन था, ना किसी भी तरीके की कोई चीज़ें थी। इनके खिलाफ मुकदमा पंजीकृत किया गया है और माननीय न्यायालय के समक्ष इसको आज जेल भेजा जा रहा है और न्यायालय के समक्ष उपस्थित करा के और आगे इसकी विस्तृत जांच कराई जा रही है। और संपूर्ण प्रकरण में एक प्रारंभिक जांच एसपी सिटी द्वारा की जा रही है कि ये किस प्रकार से ऐसे ये लोग घटना करते थे और ये कब से ये सारी चीज़ें चल रही थी।
कुछ आपराधिक इतिहास है इन लोगों का इससे पहले।
इनका जो आपराधिक इतिहास अभी एकत्र किया जा रहा है, अभी तो इनिशियल रेड हुई है, उस रेड में इनके पास से भारी मात्रा में ये सब वाहन बरामद हुए। जैसा कि मैंने आपको बताया कि 34 तो ऐसे वाहन हैं जो सीधे सीधे खड़े थे बरामद हुए हैं, 38 इंजन बरामद हुए हैं चार पहिया वाहनों के, और ये सारे ही फोर व्हीलर वाहन हैं जितने इनके पास से बरामद हुए हैं। 100 से ज़्यादा के कल पुर्जे बरामद हुए हैं। पूछताछ में इनके पास किसी भी प्रकार का कोई रिकॉर्ड नहीं पाया गया कि कहाँ से वाहन लेते थे, किस प्रकार के वाहन लेते थे, ना ही आरटीओ की किसी प्रकार के इनके पास वाहन काटने की कोई अनुमति पाई गई है। इस संबंध में इन्वेस्टिगेशन में आरटीओ के लोगों को भी शामिल कर।
झांसी में एक लेखपाल का रिश्वत के संबंध में वीडियो वायरल हो रहा है, जिसमें वह एक युवक से काम के बदले में रुपए की डिमांड कर रहा है। युवक ने चेक लेने के लिए कहा तो आरोपी लेखपाल बोला कि रिश्वत चेक में नहीं कैश में जाती है। वीडियो में पैसा एसडीएम तक पहुंचाने का जिक्र है। वीडियो वायरल होने के बाद प्रशासन में हड़कंप मच गया। लेखपाल को तुरंत प्रभाव से सस्पेंड कर दिया गया। वहीं उसके खिलाफ सीपरी बाजार में भ्रष्टाचार निवारण अधिनियम और आईपीसी की धाराओं के तहत केस दर्ज कर लिया गया है। लेखपाल जमीन के मामले में 50% एडवांस मांग रहा था।
कम से कम 50% हम एडवांस लें।
नहीं, 50% एडवांस लो, ज्यादा है मैं चेक ले लो और क्या करो, चेक देते हैं हम।
अरे हम चेक लेने की बात, अब अगर चेक को क्या करना है, रिश्वत थोड़ी चेक में जाती यार, रिश्वत तो कैश में जाती यार।
अब बात पैसा नहीं की तो है ना, पैसा बात जो है बोलो
तो अबे 50% दे दो, क्या तो रहे 50% का तुम्हें टाइम मिल जाए।
हम करें हम घरे बात करें और लेखपाल साहब से ऐसी ऐसी बात है बोले बे हमें एक बात भाई दी करे उनने जो कही कि भाई जैसे तुमसे हाल क्या वो दे वैसे ही तुमसे कह लो जो है तुम आदेश ले आओ पैसा दो।
ये समझ लीजिए। नहीं तो ऐसो ऐसो जैसे आप जैसे मान लो आज, मान लो हम अबे गए और हमें ये डीएम साहब आज मिल गए, अब हम तुम्हें चिरगांव से थोड़ी बुलाएं कि ले आओ पैसा साहब को देने, हमें तो पैसा हाथ में व्यवस्था रखने पड़े।
हाँ।
हमें कौन दिना को आदमी मिल रहा हो, कौन दिना की को तालता मिल रहा हो, आदेश हो रहा हो, का हो रहा हो, तो हमें तो हाल क्या निपटाने हैं।
फिलहाल उत्तर प्रदेश के विशेष समाचारों में इतना ही और नए समाचारों के साथ फिर से हाजिर होंगे। तब तक के लिए देखते रहिए Chardikla Time TV और अब मुझे दीजिए इजाजत। धन्यवाद।